प्रिविद्यार्दियों मैं डॉक्टर सुचिता वर्मा असिस्टन प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस स्पिसी गौर्मेंट कॉलेज भीम आज हम बीए पार्ट सेकिंड के पेपर फर्स्ट के टॉपिक ब्रिटेन के सम्विधान के तहट वहां समराट और राजमुगुट के बारे में अध्यन करेंगे लॉवल का कथन है यदि समराट राज्य के पोथ की प्रेरक शक्ती नहीं है तो भी वह उस पोथ का मस्तूल अवश्य है जिस पर पाल लटका हुआ है और इस प्रकार वह उस पोथ को नकेवल लाबदायक वरन अत्यन्त आवशक अंग है कारे पालिका का अपचारिक प्रधान समराट ब्रिटिन में संसदी शाषन विवस्ता है और संसदी शाषन प्रणाली की यह विशेशता होती है कि इसमें कारे पालिका के दो प्रधान होते हैं एक अपचारिक प्रधान और वास्त्विक प्रधान देश की शासन सत्ता कारेपालिका के वास्तविक प्रधान के हाथ में होती है किन्तो वास्तविक प्रधान राज्य का अध्यक्ष नहीं होता इसके विपरित राज्य का अध्यक्ष केवल नाम मात्र का ही होता है और उसके हाथ में कोई वास्तविक शक्ति नहीं होती है इसलिए उसे कारेपालिका का अपचारिक प्रधान कहते हैं इंग्लेंड में संसदीश प्रणाली विद्यमान है समराट ब्रिटिश कारेपालिका का अपचारिक प्रधान है किंट उसके पास स्वास्तविक शक्तियां नहीं है वास्तविक शक्तियों का प्रयोग प्रधान मंत्री और क्याबिनिट के दुआरा किया जाता है जिससे सद्धांतिक रूप से गौन इसनती प्राप्त है वर्तमान समय में सामराज जी एलिजापेद बिती समराट पदपर आसीन है उन्होंने राजसिहासन 6 फरवरी 1952 को प्राप्त किया उनके उत्रादिकारी सामराज जी के जेश्ट पुत्र प्रिंस चाल्स प्रिंस ओफ वेल्स है King and the Crown समराट वह व्यक्ति होता है जो एक विशेश समय पर बिटिश राज्य के प्रमुख पदपर आसीन होता है जबकि राजमकुट राज्य शक्ति का वह प्रतीक है जिसे समराट अपने सिर पर धारन करता है प्राचीन काल से इस प्रकार की प्रता चली आ रही है कि समराठ पधारी व्यक्ति द्वारा विदिवत समारों के बाद जब राजमुकुट धारन कर लिया जाता था तब इसे उसे शासन के समस्त शक्तियां प्राप्त होती थी इस प्रकार राजमुकुट राजशक्ती का प्रतीक था, किन्तु प्राचीन काल में तो समराट और राजमुकुट के इस भेद को कोई महत्व नहीं था, जोकि समराट राजमुकुट था और राजमुकुट समराट, किन्तु वर्तवान समय में जबकि ब्रिटेन में वास्तव घ्यान प्राप्त नहीं किया जा सकता ग्लैट्स्टरन के शपदों में कहा जा सकता है कि अंग्रेजी संविधान के साहित्वें अनेक सुक्ष्म भेद हैं पर उनमें इतना अधिक महत्पुन्द कोई नहीं है जितना महत्पुन समराट और राजमकुट का भेद है समराट और राजमकुट के भेद का महत्व शाशन पत्पर बिटेन ने अपने यात्रा एक निरंकुष राजतंत्र के रूप में प्रारंप की थी कि तो बिटेन में आज लोकतंत्र है राजतंत्र से लोकतंत्र के दिशा में ब्रिटिश सम्विधान का जो विकास हुआ उसका सीधा साधा रूप यह है कि व्यक्ति रूप में राजा को जो शक्तियां प्राप्त थी वे अब संस्था रूप में राजमुकुट को प्राप्त हो गई हैं इस प्रकार राजा और राजमुकुट का भेद जान लेने के आधार पर ब्रिटिश सम्विधान का समस्त विकास समझा जा सकता है ना किवल ब्रिटिश सम्विधान के विकास वरन ब्रिटिश शासन विवस्था के वास्त्विक सुरूप को भी राजा और राजमुकुट के भ प्रयोग स्वयम राजा द्वारा नहीं बलकि राजमकुट के द्वारा किए जाता है। इस समवधानिकर्थ में राजमकुट एक संस्था है जिसमें व्यक्ति के रूप में समराट कैबिनेट लोग सेवाय और वे सभी हैं जिनके द्वारा प्रिशासनिक सत्ता का उपयोग किया जाता है सरसिडनी लौ ने राजमकुट को सुविधा जनक क्रियाशील उपकलपना कहा है और प्रोफेसर ओग राजमकुट की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि राजमकुट सर्वोच कारेपालिका तथा शासन में नीती निर्मान की संस्था है जिसकार थे राजा मंत्रियों तथा संसत का सम्शन यह वह संस्था है जिसको राजा की समस्त शक्तियां और विशेशादिकार धीरे-धीरे हस्तांतरित कर दिये गए हैं वस्त राजमकुट का तातपर संपून सरकार से है अब सम्बराट और राजमकुट के मद्ध क्या भेदे उनको हम देखते हैं पहला है सम्बराट एक व्यक्ति है जबकि राजमकुट एक संस्था है समराट व्यक्ति होता है जो एक विशेश समय पर राजपत पर आसिन होता है इसके विपरिट राजमकुट एक संस्था है यह शासन सत्ता का प्रतीख है जिसे विधाई, प्रशासनिक और नियाईक तीनों ही प्रकार की शक्तियां प्राप्त हैं समराढ अस्ति होटई है जबकि राजमकूट स्थाई होता है समराढ व्यक्ति होने के नाते जन्म लेता है क्लिक नाव decision को पर वी milliseल सकता है इसके वित लौई ना कभी जन्म करती है ना ऑभी उसकी मृति होती है ब्रिटिश कनून के प्रशिद्र व्याख्या था ब्लैक स्टोन ने इसे व्यक्त करते हुए कहां हेंडरी एडवर्ट और है जॉर्ज की मृत्य हो सकती है लेकिन समराट सदय भी जीवित रहते हैं इसका अभिप्राई यह था कि एक विशेश समय पर समराट पद पर आसीन व्यक्ती की मृत्यों निशित है परन्तु समराट का पद जिसे राजमकुट कहा जाता है अमर है इसी अभिप्राई को व्यक्त करने के लिए इंग्लेंड में एक लोकोक्ती प्रसिद्ध है समराट मृत है समराट चिरन जीवी हो दा केंग इस डैड लॉंग लिग दा किंग तीसरी भेद इनका समराट वयक्तिक है राजमकुट सामोहिक समराट और राजमकुट में एक अन्य अंतर वयक्तिक और सामोहिक तका है समराट का रूप वयक्तिक है राजमकुट का रूप सामोहिक है चोथा वास्तिविक प्रशासन में समराट शक्ति ही ना जबकि राजमकुट सर्वशक्ति शाली भूत काल में समराट वास्तिविक प्रशासन में सर्वादिक शक्ति शाली था वर्तमान समय में भी समराट को गोई शक्ति की प्राप्त नहीं है किन्तु राजमुकुट एक संस्ता है जिसमें समराट के अतिरिक्त मंत्री मंदर और संसत भी सम्मिरित है अताव्यक्ति रूप में समराट के हाथ में शक्तिया निकल कर राजमुकुट को प्राप्त होती रही और राज्मकुट शक्ति शाली है, बितेज्ज में प्रिचलेत् यह कहावत की जैसे जैसे प्रजातंत्र का विकास होता है, राज्मकुट की शक्ति बढ़ जाती है। विरोधाबास प्रतित होने पर भी निचान सकते हैं। Indonesia Kingdom का प्रतिक है। समराट की उत्राधिकारी के समन्द में यही नियम प्रशलित है कि समराट अत्वा स्वामराग्गी का जेश्ट पुत्र अत्वा पुत्री सिहासन का अधिकारी होगा। किन्तु यादि किसी राजा का पुत्र हो ही नहीं या राजा को किसी कारण पच्चुत कर दिया गया हो तो उसके उत्राधिकारी की व्यवस्ता संसत करती हो धारण के लिए 1689 में स्ट्वर्ट वंश के राजा जेम्स वुतियर के इंग्लैंड छोड़ देने पर ब्रिटिश सं संसत ने ही विलियम और मेरी को राजा और रानी बनाया और 1701 में रानी एन के कोई संतान न होने के कारण संसत ने उत्राधिकार नियम पारित कर हैनोवर वंश के राजा जॉर्श प्रथम को समराठ का पत्प्रदान किया था वर्तमान समय में समराठ के उत्राधिकारी नियम सन 1702 के उत्राधिकार के नियम द्वारा ही निर्धारित किये जाते हैं संसत को इन नियमों में परिवर्दन करने का अधिकार प्राप्त है राजपत के लिए वेतन भत्ते क्या होंगे तो वर्दमान समय में सामराज जी को व्यक्तिकत रूप से एक करोड चालिस लाख पॉंड प्रतिवर्ष दिये जाते हैं लितन की समस्त राशी करमुक्त होती है तथा एक बार संसत द्वारा स्विक्रित राशी में सामराज जी के जीवन काल में कोई कटाती नहीं कर सकते है शाही परिवार के अनिसेदस्यों को भी राश्ट्रे कोश से बेतन और भट्ते खर्च के रुक में वार्षिक अनुदान दिया जाता है यह अनुदान संसत द्वारा संविधी के आधायर पर सुनिश्यत किया जाता है तथा इस अनुदान को इस सिविल सूची कहा जाता है सिविल सूची की राशी संचित नेधी पर भारित होती है अनुमान है कि ब्रिटेन के समराट पद पर कुल मिलाकर प्रतिवर्ष 50 लाख पॉंड का व्य होता है राश्मकुट की शक्तियां अत्वा सिधान्त के रूप में समराट की शक्तियां सिधान्त रूप में ब्रिटेश समराट को अत्यनत व्यापक शक्तियां पराप्त है खानून के अनुसार व्यवस्थापिका का अभिभाज्य अंग, प्रशासन का अध्यक्ष था इंग्लेंड, वेल्स, उत्रिय आइलेंड और स्कॉटलेंड में नियाई पालिका का प्रिधान है समस्तेन नी शक्तियों का नियंत और चर्च का अध्यक्ष भी है उसे ब्रिटिश राज्य का मानविक्रित रूप कहना अनुचित नहीं होगा समराट की शक्तियों के स्त्रोत समराट की शक्तियों का विकास दो स्त्रोतों पे हुआ है पहला राज की विशशादिकार और दूसरा संसदी अधीनियम राजमकुट की शक्तियों राजमकुट की शक्तियों का अध्यन निमन शीर्शक के अंतगत किया जा सकता है पहला है कारेपालिक शक्तियां राजमुकुट का मुख्य कारे कारेपालिका से है इस रूप में उसके कारे अत्यंत महत्पून है और उसे अत्यंत व्यापक शक्तियां प्राप्त है इस संबन्ध में उसका शक्तियां इस प्रकार है पहला राजमुकुट का सबसे प्रमुक का और राश्ट्री कानूनों का क्रियानवेन करना है राजमकुट प्रधानमंत्री तदा अन्य मंत्रियों को नियुक्त करता है राज्य के सभी उच्छ अधिकारी और जल्थल और नपस एना के समस्त पता अधिकारी राजमकुट के द्वारा ही नियुक्त किये जाते हैं ग्रेट पुटेन के अन्ने देशों के साथ संबन्द अपनिवैशिक राज तद्धा अधिनस्त प्रदेशों का शासन आधिकारे राजमकुट के द्वारा ही निरतहरे तो संपादित किये जाते हैं राजमकुट ही राज़ूतों और वानिजिक दूतों को न्यूक्त करता है युद्ध की घोशना संदीवार्था भी राजमकुट के अधिकार के अंतर गताते हैं राजमकुट के द्वारा अपराधियों को शमा करने तथा उन्हें दंड देने उनके दंड को कम करने का कारे किया जाता है स्थानिय स्वशासन की देखभाल भी राजमुकुट के द्वारा की जाती है क्योंकि इंग्लेंड में स्थानिय स्वशासन केंद्रिय सरकार के अधिकार में ही है राजमुकुट राज की पोश के नियंतरन का संचालन करता है मंत्रिगन व्यक्तिगत या सामोहिक रूप से जो भी कारे करते हैं वे राजमकुट के नाम से ही किये जाते हैं इस प्रकार कारेपाले का शेत्र में राजमकुट की कारेपाली का शक्तियां अतने दिवापक हैं और ने राजमकुट की कारेपाली का शक्तियों को अमेरिकी राश्पती की कारेपाली का शक्तियों के समकष कहा है दूसरा है इसका व्यवस्थापन संबंदी शक्तियां राजमकुट को व्यवस्थापन संबंदी अनिक शक्तियां प्राप्त है प्रिजेन में कानू निर्माण की शक्ती संसत सहित राजा को प्राप्त है इस प्रकार राजमुकुट के द्वारा संसत के साथ मिलकर विवस्थापन संबंदी शक्तियों का उप्योग किया जाता है इस संबंद में राजमुकुट को निमलिके चक्तियां प्राप्त है पहली है संसत के दोनों सदनों में से द्विती सदन जिसे लॉट सभा कहाता है इसके निर्मान के संबन में राजमकुट को शक्ती प्राप्त है राजमकुट को पियर बनाने का अधिकार प्राप्त है राजा के द्वारा जिन लोगों को पियर बनाय जाता है केवल वे ही लॉट सभा के अध्यक्ष होते हैं लोग सदन की चुनाओं की तिती भी राजमकुट के द्वारा ही घोशित की जाती है राजमकुट संसत के दोनु सदनों का अधिवेशन बुलाता और स्थागित करता है नौट सवा तो एक स्थाई सदन है लेकिन राजमकुट लोक सदन को विगटित कर सकता है संसत के आरब में समराट भाशन देता है जिसमें देश की नीती पर प्रकाश डाला जाता है वास्तिविकता यह है कि समराट का भाशन उनके मंत्रियों के द्वारा तयार किया जाता है और राजा उसमें किसी भी प्रकार का परिवर्दन नहीं कर सकता कोई विदेयक उस समय तक आनून का रूप नहीं ले सकता जब तक कि उस पर समराट के हस्ताक्षर न हो गए हो राजमकुट को अधी राज्जियों के संबंद में घोशना और अध्यादेश चारी करने का अधिकार है पिछले कुछ वर्षों से राजमकुट को व्यवस्थापन शेत्र में एक और शक्ती प्राप्त हो गई है और वह सपरिशद आधेश चारी करने की शक्ती राजमकुट ये कारे मंत्रियों और प्रिशासने के विभागों के माध्यम से करता है और इसे प्रदक्ति व्यवस्थापन डेलिगेटेड लजिसलेशन भी कहते है नियाए संबंदी शक्तियां संब्राट को नियाए का स्त्रोथ कहा जाता है नियाएक शेत्र में उसे कुछ शक्तियां प्राप्त हैं ब्रिजिन के सभी नियाएले संब्राट की नियाएले कहलाते हैं समराट ही नियाए धिशों के नियुक्ति करता है और संसत की प्राटना पर उन्हें हटा सकता है वह अप्राधियों के दंड को कम कर सकता है और उन्हें साथ ही शमा भी प्रदान कर सकता है समराट को धार्मिक शेत्र में भी कुछ शक्तियां प्राफता है इंग्लेंड में एंग्लिकन चर्च है और रानी एलजबत के समय से ही समराट उसके प्रमुख है वह चर्च के समस्त अधिकारियों जैसे अग बिशप, बिशप, डीन, कैनन की नियुकती करता है समराट केंटिपरी और यॉक में धार्मिक सम्मिलन बुलाता है और इन समयलों द्वारा पारित नियमो पर समराट के हस्ताक्षर उसी प्रकार आविशक है जिस प्रकार संसत द्वारा पारित विधियों को पर उसके हस्ताक्षर ज़रूरी है 1919 से चर्च प्रबंद के लिए नेशनल असेम्बली नामक संस्था की स्थापना की गई और इस सबादवारा पारित नियमों पर राजमकुट की अंतिम स्विकृति आविशक है तार्विक शेत्र में समराट की स्थिती की कारण ही उसे धर्म रक्षक भी कहा गया है पांचवा सम्मान का स्थोत राजमकुट को अधिकार प्राप्त है कि ब्रिटिश नागरिकों को सम्मान सुचक उपाधियां प्रदान कर सके इस प्रकार के उपाधियों के ज्यूक, वैरन, अर्ल, नाइट और लॉड की उपाधियां प्रमुख है समराट की वास्तविक स्थिती समराट राज करता है, शासन नहीं सद्धान्तिक द्रिश्टे समराट की जिन शक्तियों का उलेक किया गया है व्यभार में उन शक्तियों का प्रयोग समराट के द्वरा नहीं बलकि कैबिनेट के द्वरा किया जाता है समराट तो कारेपालिका का अपचारिक प्रिधान है जो राज्य करता है शासन नहीं बिटेन में संसथी शासन विवस्ता है उसकारण प्रत्यक सारवजनिक कारे के लिए मंत्री मंडल संसत के प्रती उत्तरदाई होती है यह नितान सुभाविक है कि शक्ति और उतरदाईत वो साथ साथ चलते हैं अतवास्तविक रूप से शासन की शक्तियों का प्रयोग भी मंत्रिगणों के द्वारा ही किया जाता है समराट द्वारा नहीं समराट की शक्तियों का वर्णन करते हुए फाइनर्ट ही कहते हैं कि यह विशाल गगन चुम्बी और वैफपूर नटालिका है जिसके अंदर राजनितिक शक्ति का एक शूनिस्थान है ट्यूडर काल तक समराट का पद वास्तम में शक्ति का प्रभाव का पद था महरानी अलजबेत प्रथम एक शक्तिशाली शासिका थी किन्त उनके बाद से ही समराट के पद की शक्तियां कम होनी प्रारंप हो गई सत्रवी शताब्दी में असीमित राजतंत्र और मर्यादित राजतंत्र के समर्थों के बीच जो संगर्ष हुआ उसके प्रणाम स्वरूप समराट का पद की स्थिति कमतर हुई और यह इसके लिए घातक भी सिद्ध हुआ सन 1649 में समराट पद को समात करके गंदतंत्र के स्थापना की गई यह दिपी यह गंदतंत्र 11 वर्ष ही चरा और 1960 में समराट पद को पुनर जीवित कर चार्ईस तुटि यह समराट बना दिया गया किन्तु इसके साथ समराट पद की सकतियां पुनर जीवित नहीं हो सकी अब समराट प्रशासन की छटरचाय में ही रहे गया वास्तिविक संसता संसत के हाथों में आ गई 1688 की गौरवपून कुरांती ने समराट पत की शक्तियों को सदयव के लिए कम कर दिया और समराट पत संसत की सरवोचिता स्थापित हो गई इसके बाद जैसे जैसे कैबिनेट का विकास होता गया समराट की शक्तियों का रास होता गया समराट की शक्तियों के रास में हैनोवर वंच ने बहुत योग दिया हेनोवर वरंच के प्रथम तो राजा जॉर्ज प्रथम और जॉर्ज दृतिय ना तो अंग्रेजी भाषा से परिचित थे और नहीं प्रिटिश राजनीती में उनकी कोई रुजी थी अधा उनके द्वारा मंत्री मंदल की बैठोकों के अध्यक्षता न की जाने पर प्रधान मंत्री के पद का विकास हुआ जॉर्ज तृतिय ने राजपत की शक्तियों को पुर्णर जीवित करने की अथक चेश्टा की किन्तु इसमें वह सफल नहीं हुए अप्रधार मंत्री और कैबिनेट के सदस्यों को नियूक्ती और पच्चुती के संबन्ध में निश्चित परमपराये स्थापित हो गई और समराट इस संबन्ध में अपने विवेक का प्रयोग नहीं कर सकता था सन 1834 में विलियम चतुर्त ने संसद में बहुमत रहते हुए मेलबर्न मंत्री मंडल को पच्चित करने का प्रयत नहीं किया था किन्तु वह इसमें सफल नहीं हुए समस्त अनिच्चा के बावजूद 1833 में समराट को प्रथम सुधार अधिनियम पर अपनी स्विकरती देनी पड़ी रानी विक्टोरिया का पद पूंट्या मर्यादि चक्तियों का पद बन गया था वर्तमान समय में समराट शासन का अपचारिक प्रधान है तता उसका अधिकार नाम मात्र है प्रधान मंत्री की नियुक्ति के संबंद में निश्यत परंपरा हैं और वह लोकसदन के बहुमत दल के नेता के प्रधान मंत्री पद प्रधान करने के लिए बाद दे है कैबिनेट के सदस्यों के नियुकति प्रधान मंत्री के द्वारा की जाती है और इसमें समराट की इच्छा को कोई महत्व नहीं है समराट की व्यवस्था संबंधी शक्तियों के विशय में भी यही इस्थति है संसत के दोनों सदनों के अधिवेशन बुलाने और सकित करने का कारे निश्यत परमपराओं को और प्रधान मंत्री समराट की इस शक्ति का प्रयोग प्रधान मंत्री की मंत्रना के आधार पर ही कर सकता है संसत में समराट के द्वारा जो भाषन बढ़ा जाता है वो मंत्री मंडल के द्वारा ही तैयार किया जाता है समराट इसमें कोई परिवर्दन नहीं कर सकता यद्दिपी सद्धानतिक रूप से समराट की सीवक्रिति के बिना कोई विधयक कानून नहीं बन सकता किन्द विवहार में समराट किसी विधयक को अस्वेक्रित नहीं कर सकता निशेधा दिकार इस तृष्टी से अब एक मृत संस्प्रथा है पिछले 290 वर्षों में इसका कभी भी प्रयोग नहीं किया गया सामराजी एन ने 1707 में स्कॉच मिलिशिया विधेयक पर इसका अंतिम बार प्रयोग किया था